तो गाइज इसमें हमारे एंड्रॉइड में क्या होता है, Level Of Permissions होती हैं कि कौन-कौन सी लेवल होते हैं। एक कौन सी होती है, नॉर्मल परमिशंस होती हैं गाइज हमारी, और एक क्या होती है हमारी डेंजरस परमिशंस। तो जो हमारी नॉर्मल परमिशंस होती हैं उसमें क्या आता है, नॉर्मल परमिशंस वो होती हैं गाइज जिसके लिए हमें स्पेशली यूजर से परमिशन नहीं लेनी होती है। हमें ये परमिशन के लिए मैनिफेस्ट फाइल में ऑफ कोर्स लिखना पड़ेगा, कोडिंग करना पड़ेगी, लेकिन यूजर को कंफर्म नहीं करना पड़ेगा। जैसे हमें अगर जो हमारा यूजर है उसका इंटरनेट यूज करना है तो उसके लिए खाली हमें यूजर से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है गाइस। वाइब्रेट करना है डिवाइस को, टाइम जोन सेट करना है, या फिर नेटवर्क कनेक्टिविटी स्टेटस चाहिए, तो इस चीज़ के लिए गाइस हमें यूज़र की परमिशन नहीं चाहिए। तो और ये क्या होते हैं, ऑटोमेटिकली ग्रांट होते हैं किससे, सिस्टम से। मतलब हमारे, हमने अपने ऐप में लिख दिया कि हमें इस, इस चीज़ की परमिशन चाहिए, तो जो एंड्रॉयड का हमारा फ्रेमवर्क है, जो एंड्रॉयड सिस्टम है हमारे फ़ोन में, वो ऑलरेडी ऑटोमेटिकली हमारे जो ऐप को है वो उसको परमिशन दे देगा। इसके लिए हमें यूज़र से कंफर्म करने की ज़रूरत नहीं है कि यार हमें ये परमिशन ग्रांट कर दो। और जो डेंजरस परमिशन होती हैं वो कौन सी होती हैं कि जब हम कैमरा यूज़ करते हैं या कॉल लॉग यूज़ करते हैं, एक्सेस कॉन्टैक्ट करते हैं या फिर ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं गाइस। ये गाइस डेंजरस क्यों होती हैं, क्योंकि जिस चीज में भी हम अब किसी यूजर की प्राइवेसी एक्सेस कर रहे हैं तो वो चीज क्या हो गई, डेंजरस परमिशंस हो गई। और उसमें क्या चीज, उसकी क्या जरूरत होती है, हमें यूजर की कॉन्सेंट की जरूरत होती है कि यूजर को पता होना चाहिए कि हम किस चीज के लिए यूज कर रहे हैं और कौन-कौन से इसमें कंपोनेंट्स यूज कर रहे हैं। तो इसे ये क्या होता है, requested at run time and app needs the permission, pop up a dialog to ask for permission. Basically guys ये परमिशन कब रिक्वेस्ट होती है, रन टाइम के टाइम पे, कि जब ऐप चल रहा है और जिस वक्त हमें उस पर जैसे कैमरा आएगा, इस जब, जब तक आप ऐप यूज करो कोई इशू नहीं है, बट जैसे ही हम कैमरे पे गए तो वो फौरन हमारे एक पॉपअप दे देगा, we want a permission for your camera app. तो वो कैमरे के लिए जब तक हम उसे अलाउ नहीं करेंगे वो कैमरा क्लिक नहीं कर सकता गाइस। तो इसी के लिए गाइस हमारे पास क्या होते हैं, अलग-अलग डॉक्यूमेंटेशन भी है, आप इसे जाके पढ़ भी सकते हो गाइस। जैसे इसने अलाउ करा कैमरे के लिए, हमें जब तक अलाउ नहीं करेंगे ये क्या होगा, हमारा कॉन्टैक्ट एक्सेस नहीं करेगा। अब गाइस हमारे पास इसमें भी दो तरीके की क्या है, कंपेटेबिलिटी है। जो हमारे ओल्डर वर्जन्स थे, जो हमारे लॉलीपॉप या उससे पहले के वर्जन थे, उसमें अगर आप ऐप आपने यूज करा होगा गाइस तो आपको याद होगा जब ऐप इंस्टॉल करते थे उसी टाइम पे वो सारी परमिशंस पूछ लेता था कि हमें किसकी चाहिए, आइडेंटिटी की भी चाहिए, कॉन्टैक्ट्स भी चाहिए, लोकेशन भी चाहिए, फोटोज मीडिया चाहिए, कैमरा चाहिए, माइक्रोफोन चाहिए। तो उसमें कमी क्या थी गाइस कि अगर कोई कॉन्टैक्ट वो परमिशन ले रहा है तो या तो वो ऐप चलेगा जब तक हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे सारी परमिशन, और अगर इसमें से एक भी परमिशन हमने डिनाई कर दी तो हम ऐप ही इंस्टॉल नहीं कर सकते। बट जबकि जो हमारे नए वाले ऐप्स हैं, जो मार्शमेलो से ऊपर के वर्जन है, एंड्रॉइड वर्जन 6 के ऊपर जितने भी हमारे वर्जन आ रहे हैं, अब उसमें क्या है, हमें ज़रूरी नहीं है सारी ही परमिशन ऐप चलाने के लिए ज़रूरत है। जैसे अगर हम इंस्टाग्राम है, कहीं अगर मैं उसे हमारी स्टोरेज की परमिशन ना दूँ तो बाकी सारी चीज़ें नॉर्मली वर्क करेंगी इंस्टाग्राम में जैसी वर्क करती हैं। लेकिन जब हमें कोई फोटो अपलोड करना होगा तो वो गैलरी का एक्सेस मांगेगा। वो किस टाइम पे मांगेगा? जब मुझे अब फोटो अपलोड करना होगा। इट मीन्स कि रन टाइम पे गाइस हमें ज़रूरत होगी, तो वो उसी वक्त पूछेगा do you want to allow for the storage permission. तो वो गाइस हमारे ऊपर है कि हमें करेंगे या नहीं। तो इसमें गाइस हमारे पास बेनिफिट ये है कि अब अगर हमें अननेसेसरी परमिशंस नहीं देनी और हमें ऐप भी यूज़ करना है तो हम सिंपली क्या कर सकते हैं, उस परमिशन को डिनाई कर सकते हैं और वाइल कंटिन्यूइंग द ऐप हम ऐप भी यूज़ कर सकते हैं और परमिशंस भी नहीं देंगे उसे। तो गाइस ये थोड़ा सा बेनिफिट है, क्योंकि पुराने हमारे ऐप्स में क्या होता था कि हमें सारी परमिशन या तो उसे दो या फिर यूज ही मत करो। तो इसमें थोड़ा सा अब क्या है, हमारी कंपेटेबिलिटी ज़्यादा बेटर है और परमिशंस के उसमें थोड़ी सी और एडवांस हो चुकी है गाइस। तो यहाँ पे बेसिकली वही है गाइस, या तो सब एक्सेप्ट करो या फिर ऐप ही मत चलाओ। और यहाँ पे क्या है, हम सिंपल रन टाइम पे परमिशन ले लेते हैं उसकी। तो गाइस बेसिकली बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या होती है परमिशन की, कि हम अपने यूजर को कभी भी ओवरलोड नहीं करते हैं। किससे? परमिशन से। क्योंकि गाइस कई बार गलत वो चला जाता है। अगर मैं, मेरा ऐप है तो गाइस उसमें मुझे स्टोरेज की कोई परमिशन को कोई यूज ही नहीं है, राइट। अब लेकिन मैं यूजर से क्या कहूँ कि मुझे स्टोरेज की भी परमिशन दो, तो गाइस वो क्या लगेगा, सस्पिशियस लगेगा, इन द सेंस कि जिस ऐप को जरूरत ही नहीं है वो ले क्यों रहा है मुझसे परमिशन। तो इससे हमारे क्या एक एडवर्स इफेक्ट पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमारा जो यूजर है वो क्या कर सकता है, हमारा ऐप अनइंस्टॉल कर सकता है इस बेसिस पे कि यार I don't know कि ये हमसे रिक्वेस्ट क्यों कर रहा है इस चीज़ को। तो इसमें गाइस क्या करते हैं, हम ध्यान रखते हैं कि जो हमारा यूज़र है हम उससे एक्स्ट्रा परमिशंस ना रिक्वेस्ट करें गाइस। तो यहाँ पे गाइस एक एक्सरसाइज है, यहाँ पे हमारे पास अलग चार तरीके की क्या है रिक्वेस्ट है। एक क्या है read and write, meaning add और edit events in the user calendar, right. दूसरी क्या रिक्वेस्ट है हमारी, प्ले ऑडियो और video on the device, access the users current location और show a notification on the device. तो गाइज यहाँ पे हमें क्या डिसाइड करना है, यस एंड नो में आंसर देना है कि कौन सी जो हमारी परमिशन है वो ऑटोमेटिकली ग्रांट हो जाएगी एंड्रॉयड सिस्टम से, और कौन सी वो परमिशंस हैं जो हमें यूजर से अथॉरिटी लेने की जरूरत है गाइस। तो इस पे देख लेते हैं कैसे। तो सबसे पहले हमारे रीड और राइट जो क्या है कैलेंडर पे। तो गाइस इसकी हमें जरूरत है यूजर से ऑथेंटिकेशन लेने की, क्योंकि ये क्या है एक पर्सनल डेटा है किसका, यूजर का, जो वो यूज कर रहा है कैलेंडर में रिकॉर्ड करने के लिए अपना पर्सनल डेटा। तो यहाँ पे हमें क्या है परमिशन की जरूरत है। और ये यहाँ पे क्या होता है कैलेंडर के लिए एक हमारे पास अलग से मैनिफेस्ट फाइल में क्या होती है परमिशन गिवन होती है जो हमें यहाँ पे देनी पड़ेगी मैनिफेस्ट में यूजर के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यूजर्स परमिशन। तो यहाँ पे क्या कर रहा है, रीड कैलेंडर कर रहा है। तो रीड और राइट, रीड मतलब कि हमें पढ़ना है, हमारे ऐप को एक्सेस करना है आपका कैलेंडर, उसमें जो चीजें लिखी हैं वो, और write calendar in the sense उसकी के परमिशन क्या ले है कि हमें उस कैलेंडर में डेटा रीड करने के बाद उसमें कुछ एडिट भी करना है, कुछ राइट भी करना है, तो उसकी परमिशन। तो हमें यूजर से दोनों की चीजों की परमिशन क्या लेनी होगी गाइस, एक्सेस करवानी होगी। उसके बाद आ गई हमारे प्ले ऑडियो और वीडियो ऑन द डिवाइस। तो गाइस इसकी हमें परमिशन यूजर से नहीं लेनी है क्योंकि ये क्या है, एक सिस्टम टास्क है गाइस। तो अगर आप इसकी डॉक्यूमेंटेशन देखो तो इसमें हमें क्या है, ज़रूरत नहीं होती है। ये क्या है, हमारा फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है सपोर्ट दूसरे मीडिया टाइप्स को प्ले करने की गाइस। बट हाँ गाइस, अगर हमारा जो मीडिया प्लेयर है वो ऑनलाइन क्या कर रहा है, ऑनलाइन स्ट्रीमिंग का बेस्ड है, कि जैसे स्पॉटिफाई है या ऐसे कोई ऐप्स हैं जो म्यूजिक ऑफलाइन ना करके ऑनलाइन से प्ले कर रहे हैं, तो उसमें हमें कौन सी परमिशन चाहिए होगी, इंटरनेट की, जो हमें यूजर से लेनी पड़ेगी गाइस। तो इसमें दो चीज़ें हैं, या फिर वेकअप के लिए अगर हमारे क्या करना है, जो टाइम सेट करना है स्क्रीन का, उसके लिए भी अगर हमें क्या करना है कि जिस वक्त सॉन्ग प्ले हो उस वक्त जो हमारी स्क्रीन है वो डिम ना हो, तो उसकी भी गाइस हमें परमिशन लेनी पड़ेगी। हाँ बस थर्ड वो क्या है कि अगर हमें यूजर की क्या लोकेशन एक्सेस करनी है तो उसके लिए भी यूजर से क्या लेनी पड़ेगी, इंफॉर्मेशन लेनी पड़ेगी गाइस, क्योंकि यूजर एक क्या हो गई गाइस, प्राइवेसी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन हो गई, तो हमें वो यूजर से उसकी परमिशन लेनी पड़ेगी कि वो बंदा कहाँ था, उसकी लोकेशन हमें एक्सेस करनी है। और जो गाइस हमारी लोकेशन भी होती है वो भी एक्चुअली दो टाइप की होती है, एक कौन सी होती है कोर्स लोकेशन, एक होती है फाइन लोकेशन। कोर्स लोकेशन ऐसी होती है गाइस कि थोड़ा सा ये सोच लो आप अप्रॉक्स लोकेशन हो गई कि जैसे आप किसी एरिया में हो तो वो ये बता देगा कि अच्छा इस एरिया में आप इस एरिया के आसपास हो कहीं पे, मतलब बिल्कुल हमारा ऐप जब एक्सेस करेगा उस इंफॉर्मेशन को तो उसे लोकेशन बस इतनी पता होगी कि ओके कि किसी सिटी के इस पार्ट में वो बंदा है, exact to the point location नहीं पता होगी गाइस। और दूसरी हमारी कौन सी एक्सेस होती है, फाइन लोकेशन। फाइन लोकेशन में क्या होता है कि बिल्कुल गाइस टू द पॉइंट वो ट्रैक कर सकता है कि आप इस वक्त स्टैंड कहाँ करे हुए हो, पूरी वो क्या है दो तरीके की लोकेशन होती है। अब जैसे अगर हमें कोर्स लोकेशन की एक्सेस चाहिए तो यूजर को हमें क्या करना पड़ेगा, उसे एक्सेस लोकेशन लेनी पड़ेगी गाइस उस पर। और हमारा लास्ट क्या है गाइस, नोटिफिकेशन के लिए। तो नोटिफिकेशन के लिए हमें कोई रिक्वेस्ट नहीं लेनी गाइस, वो क्या है ऑटोमेटिक हम जो हमारा एंड्रॉइड फ्रेमवर्क है वो प्रोवाइड करवाता है। नोटिफिकेशन क्या है डिस्प्ले करवाता है, सिंपल यूआई का पार्ट होता है गाइस, तो उसमें हमें कोई परमिशन नहीं चाहिए होती। अब जैसे हमारा जो Soonami ऐप था गाइस उसमें क्या है इंटरनेट की ज़रूरत होगी, क्योंकि जैसे हमारा पापा न्यू गिनी है तो हमें इस इवेंट को चेक करना है कि वहाँ पे Soonami अलर्ट है, तो ये फेच करेगा ऑनलाइन, तो यहाँ पे एच टी टी पी रिक्वेस्ट होगी। तो अगर मैं यहाँ पे इंटरनेट रिक्वेस्ट नहीं दूंगा इस पे मैनिफेस्ट में, तो गाइज ये क्या हो जाएगा, क्रैश हो जाएगा। तो गाइज मैंने आपको जो इसका कोड दूंगा उसमें मैंने इसमें इंटरनेट परमिशन नहीं डाल रखी, तो आप जब इसे इंपोर्ट करोगे और इंस्टॉल करके रन करवाने की कोशिश करोगे तो आपका ये ऐप क्रैश होगा। तो आपका फर्स्ट टास्क यही है कि मैनिफेस्ट फाइल में जाके इसमें इंटरनेट परमिशन डालनी है आपको। मैंने आपको सिंटैक्स ऑलरेडी दिखा दिया है कि इंटरनेट परमिशन कैसे डालनी है मैनिफेस्ट में जाके, और होपफुली गाइस अब आप इतना फैमिलियर हो चुके होंगे कि आपको पता है मैनिफेस्ट फाइल कहाँ है, उसमें कैसे एक्सेस करना है। अब हम उस पॉइंट पे आ चुके हैं कि आपको थोड़ा सा सर्च करना आना चाहिए ऑनलाइन कि कैसे हम सिंटैक्स हमें चेक कर सकते हैं ऑनलाइन। आप जैसा ऑनलाइन सर्च भी कर सकते हो how to put permission for internet in manifest file. और हमें क्या करना है इसके बाद, ये इंपोर्ट करना है इसमें, ताकि हम क्रैश को बचा सकें और हमें ऐसा अपना जो ऐप है वो ऐसा दिखे। तो गाइस अभी हम मैं आपको दूंगा जब कोड जिस वीडियो में, तो मैं उसमें आपको बता दूंगा कि डिस्क्रिप्शन में है, तो उसमें हमारा फर्स्ट टास्क क्या होगा, यही होगा कि पहले तो हमें ऐप को क्रैश नहीं होने देना है और उसके बाद हमारा ऐप ऐसा दिखे, उसका Layout ऐसा हो।